durg एसपी शलभ कुमार सिन्हा ने फरार चल रहे वारंटियों की गिरफ्तारी के लिए एक विशेष अभियान चलवाया। एसपी के निर्देश पर चलाए गए इस अभियान में सभी राजपत्रित अधिकारियों के अलावा थाना प्रभारी और पुलिस बल को तैयार किया गया था। पुलिस टीमों ने रात 9 बजे से अभियान चलाकर लगभग 160 वारंटियों को पकड़ने में सफलता हासिल की। एसपी के निर्देश पर साथ ही एएसपी संजय कुमार ध्रुव व एसपी ग्रामीण अनंत साहू के मार्गदर्शन में कांबिंग गश्त अभियान चलाया गया, जिसके बाद जिले durg के समस्त थाना एवं चौकी प्रभारी के द्वारा रात 9 बजे से चलाए गए अभियान में कुल 160 वारंटी तामील की गई। इस गश्त के दौरान राजपत्रित अधिकारी, थाना प्रभारी व पुलिसकर्मी तैनात किए गए थे। कांबिंग गश्त में लंबे समय से फरार वारंटियों को पकड़ने में सफलता मिली है। इसके अलावा durg पुलिस ने टीम बनाकर सरप्राइज चेकिंग की, जिसमें निगरानी बदमाश, गुंडा बदमाशों को समझाइश दी गई। वहीं थानों में वारंटी के लंबित मामले बढ़ने पर आरोपियों की फरार होने व वारंट तामीली नहीं हो पा रही थी। इससे न्यायालय में प्रकरण काफी समय से लंबित भी था। वारंट की तामीली होने से पीड़ितों को न्याय मिल सकेगा। पुलिस अधीक्षक durg शलभ कुमार सिन्हा के द्वारा फरार वारंटियों की गिरफ्तारी के लिए कांबिंग गश्त चलाने हेतु तो निर्देश के बाद तीसरी बार संयुक्त रूप से वारंटियों गिरफ्तारी का अभियान चलाया गया। इन अभियानों से विगत दो माह में 650 से अधिक वारंटियों को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया गया। वहीं एसपी शलभ सिन्हा ने भी बताया कि durg जिले के हर थाने में वारंटी को पकड़ने की धरपकड़ शुरू कर दी गई है। अब तक हम लोगों ने 160 वारंटियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। साथ ही ये भी कहा कि ये अभियान लगातार जारी रहेगा।
durg जिले में लगातार वारंटियों के विरुद्ध अभियान चला करके वारंट तामीली की जा रही है, गिरफ्तारी वारंट और स्थायी वारंट जो है। और इसी कड़ी में पहले भी दो बार हम लोगों ने ढाई सौ से ऊपर वारंटियों को पकड़ा था। आज भी हम लोगों ने कल शाम से ये अभियान चालू किया है और अभी तक 160 से ज़्यादा वारंटी हम लोगों ने तामील करा लिए हैं और अभी भी अभियान चल रहा है, तो उम्मीद है शाम तक ये संख्या और भी ज़्यादा बढ़ेगी और इसी तरीके से हम लोग आगे भी अभियान चा, चालू रखेंगे ताकि चुनाव के समय भी जितने भी ये वारंटी हैं जो कि पुलिस की पकड़ से बाहर हैं उनको पकड़ के जेल भेजा जा सके और साथ साथ पुलिसिंग में भी एक बेहतर कसावट लाई जा सके।
ग्रैंड ACN news के लिए हर्ष सोनी के साथ शाहीन खान की report.